चौकिदार बेबी ये सब क्या है अरे तुमने तो कहा था कि तुम मुझे बहुत ही अच्छी जगा पर डिनर डेट के लिए लेकर जाओगी लेकिन ये कैसी जगा है जहां पर ये चौकिदार भी हमारे साथ बैट कर खाना खा रहे हैं ये कोई रेस्टरेंट है या फिर धाब फिर गया है कि तुमारे वहां पर काम करता है तो इसनी है कि तेरे से लोग हमारी बराबरी में आके बैठे खाना खाने के लिए हैस्ट क्या पैसे होने चाहिए जो मेरे पास है अच्छा अच्छा आप कपड़े दे कि मुझे रोक रहे हो अगर मैं चोकिदार हूँ तो यहा चोकिदार हमारे रेस्टार में क्या कर रहा है कॉमल यह सर इधर हूँ तुम्हारे रहते हुए इस चोकिदार के हिम्मत कैसे अंदर आने की सर यहां खाना खाने आया इसने इतनी बड़ी क्या पॉड्म है बहार निकालो उसे और जहतरा बोल रहा हूँ ना उतरा कालो ठीके आया सर, मैं बोल देती हूने जाने की एए एम स्क्यूस मी सर फ्लीज आप यहां से ओठकर बहार चले जाए आपका यहां एँ बैटकर खाना कहना अलाओ नहीं इसे अरा क्यू नहीं कहना सकता आपकर आपका ने खाना कहता है तो सर अच्छली यह बात है कि अगर आप यहां यहां सब निए पर बैठ कर खाना खाईगा ना तो हम लोग यहां नंहीं रुख सकते जहां पर हमें полностью थी बैसे तो इस नाम आप चाने कर हम यहां से जाएगे ना तो बोल देंगे के कोई यहां पर खाल शनों का जया है जाएगा तो यह बार फोटी का सिकूर्ट इंगा तर मेरी बाद तो सुनी इस तर इस कि तरफ से मैं आप से उपे मांगता हूं घुमल जो बीन का अउडर है अरेंज करा हो जो फटाबट को पिशाइब अरे सुमित आ गया तू अरे मेरे भाई ये चोकितार के द्रेस क्यों पहनी हुए भाई तूने यार भाईया आप भूल गये बताय थे ना आपको कि मेरे प्ले था अरे यार भाईया है मेरे को हांतरा प्ले था कैसे रातरा प्ले प्ले तो ठीक हुआ और प्ले के बाद मैं रेस्ट्रेंट गया था अपने अच्छा रेस्ट्रेंट गया था मुझे ही बता है तूम आज की चुट्टीन लेता दोनों भाई मिलके खाना खाते हो वापे अच्छा पहली बाद रेस्ट्रेंट केया था बता कैसे लगा माँ के खाना और क्या क्या खाया कैसा लगा वहां प्ले एक मैनेजर मेरी बेसे करके बगा दिया मुझे क्या तुन्होंने बताया नहीं कि तुम मेरा छोटा भाई है उनकी हिम्मत कैसे होगी मैं छोटे भाई के साथ बत्तमीज़ी करने की भाई की बात छोड़ो आप लेकिन आप यह देखो न कि अगर आपके भाई की तके कोई चोक्रिदारी और कोई कस्टमर ह अगर वो किसी और के साथ ऐसा करेंगे तो हमारी रेशन की क्या रह जाएगी और उनकी इन्हीं हरकतों की वज़े से हैं आप भी भाई आपके भागिदारी बन रहे हैं और बहुत बात बोलूं वो रेशन ना आपका है तो उसके जमेदार आप भी हो कि आपका स्टाफ इस बलती है उन लोगों की है मेरे को तो यह लगता था कि वो लोग रेशन को अच्छे से चला रहे मेरी गहर हासली में लेकिन आज जो तो यह बात बता रहा है यह जानके तो मेरे को बड़ा ताजू होता है कि वो कैसे कर सकते हैं ऐसा और सुमेद एक बात चानके बहुत जाद को समझता है और खुशी इसलिए है कि भाई क्योंकि पढ़ाई की नौलेज तो अल्मोस्ट हर इंसान प्राप्त कर सकता है लेकिन जिंदगी की नौलेज और इंसानियत का पार्ट हर कोई नहीं सीख बाता है बाकि तू टेंशन मतले उन्होंने मेरे भाई के साथ पत्तमीज कुछ भी गओ भाई ने रश्ट्रेंट बहुत अच्छा बनाया है अरे यह दुबारा यहां आगया इससे समझ नहीं आता है क्या इसने बिल्कुल परिशान करके रह रखा है खेर आज इसे ना अच्छे से बताना पड़ेगा इसे ऐसे तो समझ आने नहीं वाला तुम फिर से आगए आपे तो मैं समझ नहीं आता एक बारी मैं कल निकाला था ना दक्के मार के मादम उस दिन आपने इस दिन निकाला था क्योंकि मने चोकिदार के ड़ेश डाली थी लेकिन आज तो आज तो आज तो मैं अच्छे कप्र डाले है अरे बेवकू बात कपड़ों की नहीं बात हैसियत की है और हमारा रेस्टराण ना बहुत ही महंगा है तो तुम्हारी उकात दी है कि तुम यहां बैटकर खाना खा सको समझ मैं ही बात अच्छा आप ऐसे कैसे कह सकते कि मेरे कोई हैसियत नहीं खाना खाने की क्योंकि मैं ना चहरा देख कर बता देती हूं कि किसकी उकात है और किसकी नहीं समझ मैं ही मेरी उकात को पता लगेगा ना मैंडम तो आप दरजा हो गये इसलिए चुप चाप जाकर अपना काम कीजिए समझी तुना पत्तमीज है तुझसे ना मैं मोह नहीं लग सकती अभी अभी अपने मैनेजर को भुला कर लेकर आते हूं वो तुझे सब्बक सिखाएंगे सर श्क्यूस मी हां कॉमल क्या हुआ सर एक प्रॉब्लम हो गई है हां सर वो चौकितार याद है आपको उचकल आया था सर वो नाश दुबारा आगया और इस बार जाने का नाम में नहीं ले रहा है एक बड़ प्रीज आपके देख लिचे उस दर उसे धक्का मार के बाहर निकाला फिर भी उसे चैन ने आया चलो आज उसके टांगे तोड़ूँगा अज़ोगा अज़ोए मैंने बुलाई इसे और आप लोग इसे यहां से भगा क्यो रहे हैं अरे सर इसमें खुबी भी क्या है खुबी यह रेस्टोरेंट हमने यहां पर इसलिए नहीं खोला है कि हमें किसी की कमियां देखनी है किसी की खुबी देखनी है बलकि यह रेस्टोरेंट हमने यहां पर इसलिए खोला है क्योंकि हमें यहां पर किसी की भूख देखनी है अगर इन्सान भूखा है, उसे भूख लग रही है तो हमारा फर्ज बनता है उसे खाना खिलाने का और तुम इसकी खूबी की बात कर रहे हो तो बता देता हूँ इसकी खूबी की यह मेरा भाई है और यह कलाकार है जिस दिन तुमने इस इस रेस्टॉरेंट से भगाया उस दिन इसका प्ले था और प्ले खतम होने के बाद यह सीधा यहां आ गया कुछ खाने के लिए लेकिन आप लोगों ने क्या किया इसे यहां से भगा दिया और शर्मानी चीए तुम लोगों के इसकी और ज़्यादा इज़त करनी चीए इस रेस्टॉरेंट के एंट्री गेट पर जो चोकिदार खड़ा होता है उससे इस रेस्टॉरेंट की गुडविल पर बहुत ज़्यादा फरक पड़ता है अगर वो लोगों से अच्छी से पेश आएगा लोगों से अच्छी से बिहेव करेगा तो इस रेस्टॉरेंट में और जादा लोग आएंगे, जोकिदार क्या कुछ नहीं करता है, अपनी जान को जोखिमर डालके हमारी रक्षा करता है, दिंदात हमारी सेप्टी के लिए खड़ा रगता है, और खुद के सुखों को त्याक के कोशिश करता है कि हम लोग सुखी रहें, सुख चैन से सो सके हैं जब हम लोग चैन से घरों पर सोते हैं, तब चोकिदार लोग घर के बाहर हमारे घरों की निगरानी कर रहे होते हैं, अगर वो लोग ना होना, तो हम लोग चैन से सो भी नहीं सकते हैं, अरे इज़त इनसान के किरदार की करो, ना कि उसके लिवास की, क्योंकि लिवास का क् बदलते रहते हैं लेकिन किरदार किरदार एक इंसान के साथ पूरी उम्र रहता है और इन्होंने तरह साथ बत्तमीजी करके बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया और इस बात की सजा में इने दे कर रहूंगा आप लोग अपसे इस रेस्टोरेंट में मत आना क्योंकि आप इस को आपकी जरूरत नहीं है जा सकते हैं आप लोग है नहीं सर हमें जॉब से मत निका लिए आएंदा ऐसी गलती नहीं होगी अरे नहीं भीया रहने जीजिए अंजाने में गलती हुई है गलती शुदाने के कंसे कम एक मौका तो देना चाहिए बड़ा अच्छा लगा तरही किसी भी कस्टमर के साथ तुम बत्तमीज से पेश नहीं आओगे चाहिए जो मर्जी कस्टमर आए तुमारा पहला फर्ज यही बनता है कि उसे अच्छे से पेश आओ समझे तुम अब जाओ एक काम करो मेरे भाई के लिए कुछ खाना लाओ बैट मेरे भाई यार यह थी वाई दौरा बनाएगी च्छोटी सी वी वीडियो सबसे बैल तो आप लोग यह बताए कि आप लोग को क्या लगता है कि एक इनसान का किरदार जादा महत्तों होता है या फिर उसने जो कपड़े पहने होते हैं वो जादा महत्तों होते हैं और साथी साथ यह भी बताए कि क्या हमें इनसान की इज़त इस बेस पर करनी चाहिए कि उसके पास कितना पैसा या फिर उसका व्यवहार देख कि इज़त करनी चाहिए आप लोग की जो भी राय हो आप बहुत जरूर बताएगा बिसिकर इस वीडियो में हमने यह चीज देखी होता है कि हम मैंसे कुछ लोग ऐसे होती है जो अपने आसपास काम कर रहें कुछ लोगों की इजट नहीं करते हैं क्योंकि वह उसे अहदे में थोड़ा चोटे होते हैं और उनसे पैसा थोड़ा कम गमाते है जो कि बहुत जादा गलत है देखिए पोजिशन पैसा ये सब कुछ समय के साथ चेंज होता है इस दुनिया में जब इंसान आता है तो खाली हाथ आता है और इस दुनिया से जब इंसान जाता है तो खाली हाथ जाता है तो जो चीज इंसान के पीछे रह जाती है दुनिया में आई वीडियो में ने इस्टोडियो